Westworld season 3 episode number 2। कहानी की शुरुआत होती है Maeve से, जो 1940s के इटली में मौजूद है। यहाँ पर उसके सामने एक कुर्सी पर कोई शख्स बंधा हुआ है जिसे Maeve नहीं पहचानती। तभी वहाँ पर Hector आता है और Maeve उसे देखकर खुश हो जाती है। हमें इनकी स्टोरी लाइन के बारे में पता चलता है कि ये लोग नाजीज के खिलाफ बगावत कर रहे हैं। Maeve यहाँ पर होस्ट्स को कंट्रोल करने की कोशिश करती है हमेशा की तरह, मगर उसकी पुरानी टेक्निक इस बार काम नहीं कर रही। Hector और Maeve एक शानदार गाड़ी का इस्तेमाल करते हुए पहुंचते हैं एक प्लेन तक, मगर जब ये अंदर जाते हैं तो फ्लाइट क्रू मर चुका है और बाहर से इन्हें नाजीज ने घेर रखा है। Hector यहाँ Maeve को इजाबेला कहकर बुलाता है और Maeve को समझ आ जाता है कि Hector को कुछ भी याद नहीं, वो Maeve को नहीं पहचानता, वो सिर्फ अपनी स्टोरी लाइन पर चल रहा है। बाहर मौजूद नाजी होस्ट Hector को मार देते हैं और Maeve भी सुसाइड कर लेती है, क्योंकि उसे पता है कि उसकी दोबारा आंखें ज़रूर खुलेंगी। फिर Bernard को दिखाया जाता है जो वेस्टवर्ल्ड पहुंच चुका है एक बोट के सहारे। यहाँ पर बहुत सारे साइंस लगे हुए हैं चाइनीज़ भाषा में, मगर वेस्टवर्ल्ड की धरती पर कदम रखने के बाद वो देखता है कि किस तरह से यहाँ मौजूद पुराना वाइट चर्च डिस्ट्रॉय हो चुका है। Maeve वापस वहाँ पहुँच चुकी है जहाँ पर होस्ट्स को रिपेयर किया जाता है। वो यहाँ पर फिलिक्स और सिल्वेस्टर दोनों को देखती है, मगर कोई भी उसे नहीं पहचानता। वो इन लैब्स के आसपास घूमती है और देखती है कि Hector बहुत सारी होस्ट बॉडीज़ के बीच में पड़ा हुआ है। सिक्योरिटी उसे रोकने की कोशिश करती है, मगर Maeve पर उनकी कमांड्स नहीं काम करती। वो फिर से खुद को मारने के लिए तैयार है, मगर तभी वहाँ पर Lee Sizemore पहुँच जाता है और उसे रोकता है। हमें याद है कि Lee Sizemore की पिछले सीजन में मौत हो गई थी और Maeve भी उसे देखकर हैरान है। पता चलता है कि Lee Sizemore सिर्फ घायल हुआ था और भले ही उसे बहुत सारी गोलियां लगी थीं, मगर वो बच गया किसी तरह से। फिलहाल वो पहले की ही तरह डेलोस के लिए काम कर रहा है। बाद में जब ली और Maeve की अकेले में बात होती है तो वो उससे पूछती है, तुमने मुझे Warworld में क्यों रखा? इस पर वो कहता है, क्योंकि Warworld फोर्ज के पास है। आपको याद होगा कि फोर्ज के अंदर Maeve ने अपनी बेटी को भेज दिया था, जहां पर टेडी भी है और कैचेता भी है। बहुत सारे होस्ट्स को एक तरह से आज़ादी मिल गई थी, वो लोग एक अनजान सर्वर पर मौजूद हैं। Maeve कहती है, इसका मतलब ये हुआ कि मैं अपनी बेटी से अभी भी मिल सकती हूँ, मैं भी फोर्ज के अंदर जा सकती हूँ। हम पिछले 2 सीजन से देख रहे हैं कि Maeve अपनी बेटी को ढूंढ रही थी। अल्टीमेटली पिछले सीजन के आखिर में उसे अपनी बेटी मिल तो जाती है, मगर वो उसे फोर्ज में भेज देती है और अब वो खुद फोर्ज में जाकर अपनी बेटी से हमेशा के लिए मिलना चाहती है, यानी कि वो असली दुनिया में नहीं रहना चाहती।
हमें फिर से Bernard को दिखाया जाता है जो रॉबर्ट फोर्ड की लैब में है। हमें पहले सीजन में इस लैब को कई बार दिखाया गया था और Bernard भी यहाँ पर घूम रहा है और पुरानी बातें शायद उसे याद आ रही हैं। वो यहाँ पर एक कमरे में पहुँचता है जहाँ पर Bernard के बहुत सारे वर्जन्स मौजूद हैं। यहाँ पर उसे स्टब्स भी नज़र आता है जो बुरी तरह से घायल है। पता चलता है कि Ashley Stubbs ने खुद को मारने की कोशिश की थी, मगर इसमें वो नाकाम हो गया। Bernard यहाँ उसे रिपेयर करता है और उसके अंदर मौजूद नॉन एक्सप्लोजिव सी सिक्स लगा देता है। आपको याद होगा कि होस्ट्स के अंदर एक ऐसा एक्सप्लोजिव लगा होता है कि अगर वो वेस्टवर्ल्ड की दुनिया को छोड़कर जाएंगे तो ब्लास्ट हो जाएंगे, मगर Bernard ने एशली को रिपेयर कर दिया है ताकि वो पार्क के बाहर जा सके। एशली कहता है कि उसे रॉबर्ट फोर्ड ने कोई सीरियस स्टोरी लाइन नहीं दी थी, उसका काम है बस पार्क में मौजूद होस्ट्स का ख्याल रखना। फिर वो ये भी कहता है कि शायद फ्री विल ओवररेटेड है, क्योंकि Bernard इस पार्क से बाहर चला गया था मगर फिर खुद ही वापस भी आ गया। वो उसे पूछता भी है कि तुम यहाँ क्यों आए हो। Bernard उसे बताता है कि वो डोलोरस को रोकना चाहता है, क्योंकि Bernard के हिसाब से डोलोरस ने ह्यूमैनिटी के खिलाफ जंग छेड़ दी है, शायद वो सारे इंसानों को अपना गुलाम बनाना चाहती है। वो ये भी कहता है कि मैं एग्जैक्टली नहीं जानता कि उसका क्या प्लान है, पर इतना पता है कि उसे रोकना ज़रूरी है और ऐसा करने के लिए Bernard को लगता है कि Maeve की ज़रूरत पड़ेगी, इसीलिए वो Maeve को ढूंढने वेस्टवर्ल्ड आया है। हमें दोबारा Maeve को दिखाया जाता है जो फिर से Warworld के अंदर मौजूद है। वो यहाँ फिर से Hector से मिलती है और ये लोग गाड़ी से जाते हैं प्लेन की तरफ, मगर Maeve रास्ते में ही उतर जाती है और Hector को कहती है कि वो उसके साथ आगे नहीं जा सकती। साथ ही वो उसे ये भी कहती है कि तुम मेरे साथ चलो, मगर Hector अपने रोल में है। वो कहता है कि मैं रेजिस्टेंस को छोड़कर, यानी कि नाजीज के खिलाफ चल रही बगावत को छोड़कर नहीं जा सकता। Maeve इस बात को समझती है कि Hector अभी अपनी स्टोरी लाइन में है, इसीलिए वो उसे छोड़कर आगे बढ़ जाती है, जहां उसे मिलता है Sizemore जो उसका इंतजार कर रहा है दो घोड़ों के साथ। ये लोग इन्हीं घोड़ों पर बैठकर जाने वाले हैं Mesa Hub तक। वहीं एशली और Bernard भी मेसा साइट की तरफ जा रहे हैं। एशली को लग रहा है कि Maeve होस्ट स्टोरेज में होगी। ये वही जगह है जहां पर बहुत सारी होस्ट्स की बॉडी मौजूद होती है। ये वो होस्ट्स होते हैं जो अब काम नहीं करते। वहीं ली और Maeve पहुंच चुके हैं कंट्रोल रूम में, जहां पर फोर्ज है। हमें इस जगह को पिछले सीजन में दिखाया गया था। यहाँ पर पार्क में आए गेस्ट्स के दिमाग की डिजिटल कॉपी मौजूद होती है। Maeve यहाँ पहले कभी नहीं आई है।
उसे ये भी नहीं पता है कि यहाँ लॉगिन कैसे किया जाता है। एक्चुअली ली को लग रहा था कि पिछले सीजन में मेव ने ही सारे होस्ट्स को किसी अनजान सर्वर पर भेजा है, जबकि ऐसा करने वाली थी डोलोरेस। खैर, ली उससे और भी बात करता है। वो जानना चाहता है कि इस सिस्टम में लॉगिन कैसे किया जाता है। उसे ये भी पता करना है कि होस्ट्स के डिजिटल वर्जन को कहाँ भेजा गया है। फिर वो मेव के पास आता है, उसे किस करता है और ऐसा लगता है कि वो मेव को चाहता है, पसंद करता है। इस पर मेव को रियलाइज हो जाता है कि ये Lee Sizemore असली नहीं है। वो कहती है कि ली तो मर चुका है, तुम वो नहीं हो, क्योंकि ली जो है वो मेरी मदद इसलिए नहीं करता था क्योंकि वो मुझे प्यार करता था या उसे बदले में मुझसे कुछ चाहिए था। वो एक अच्छा इंसान था। मेव को पता चल जाता है कि ये Lee Sizemore का रोबोट है, उसका सिर्फ एक वर्जन है। वहीं एशली और Bernard को फिर से दिखाया जाता है जो वेस्टवर्ल्ड के स्टोरेज एरिया में पहुंच चुके हैं। उन्हें यहाँ मेव की बॉडी भी मिल जाती है, मगर इसके अंदर कोई कंट्रोल यूनिट, जिसे हम पर्ल भी कहते हैं, वो नहीं है। मतलब ये कि यहाँ मेव की बॉडी तो है मगर उसका दिमाग नहीं। Lee Sizemore, जिसे रियलाइज हो चुका है कि वो एक रोबोट है, क्रैश करने लगता है और यहाँ मौजूद सर्वर रूम भी फेड होने लगता है। मेव को रियलाइज होता है कि यहाँ मौजूद सिर्फ Lee Sizemore ही फेक नहीं है, बल्कि ये पूरी दुनिया ही नकली है। ये एक वर्चुअल रियलिटी है। Bernard और एशली की मेव को ढूंढने की कोशिश जारी है। वहीं Maeve Lee Sizemore के साथ मौजूद है लैब्स के अंदर। उसे एक और तरीका मिलता है, वो यहाँ मौजूद लोगों को बिजी कर देती है। वो उन्हें नेगेटिव वन का स्क्वायर रूट निकालने के लिए कहती है। यहाँ मौजूद लोग कैलकुलेशन में लग जाते हैं और सिस्टम हैंग करने लगता है। साथ ही साथ मेव उस जगह को ढूंढ रही है जहां से इस पूरे एरिया को कंट्रोल किया जा रहा है। वहीं Bernard और एशली भी लैब्स में पहुंच चुके हैं। ऐसा लग रहा है ये दो अलग टाइमलाइंस की बात है, क्योंकि यहाँ पर तो हमें मेव नजर नहीं आ रही। Bernard यहाँ पर खुद में लॉगिन करने की कोशिश करता है। उसे लग रहा है कि उसे डोलोरस ने क्रिएट किया है, तो हो सकता है उसके सिस्टम के अंदर कुछ ऐसी बातें हों जिसके बारे में खुद Bernard को ही नहीं पता। उसे ये भी लगता है कि उसके अंदर जो कोड फिट किया गया है कहीं वो करप्ट ना हो। वो अपने ही बारे में और भी ज्यादा बातें जानना चाहता है। बीते दिनों में क्या कुछ हुआ है वो उसे रिविजिट करता है। इस बीच यहाँ पर सिक्योरिटी के लोग आ जाते हैं जिससे एशली निपटता है। Bernard की नज़र से हमें बहुत सारे पास्ट सीक्वेंसेस दिखते हैं, मगर सब कुछ नजर नहीं आ पाता। इससे पहले ही एशली आकर अनप्लग कर देता है वायर को और यहाँ से उसे चलने के लिए कहता है। Bernard के साथ कुछ तो ऐसा हुआ है जो हम फिलहाल नहीं जानते। वैसे भी फिलहाल हम इतना जानते हैं कि वेस्टवर्ल्ड में जो खून खराबा हुआ उसे बीते नब्बे दिन से ज्यादा हो चुके हैं। तो इन नब्बे दिनों में और क्या कुछ घटा है, Bernard क्या डोलोरस से मिला है या उसने कुछ ऐसी चीज की है जो उसे नहीं करनी चाहिए थी, तो उसके बारे में ना हम जानते हैं ना Bernard जानता है। ऐसा ही कुछ पिछले सीजन में भी हुआ था।
Maeve पहुंच चुकी है फिर से Warworld के सिनारियो में। यहाँ पर वो प्लान को थोड़ा चेंज कर रही है और खुद ही यहाँ पर मौजूद नाजीज को अप्रोच करती है। वो Hector की जेब में से एक मैप निकालती है, मगर इसी तरह का मैप यहाँ मौजूद सारे रोबोट्स की जेब में मौजूद है। एक्चुअली Maeve ने ही इन मैप्स को यहाँ मौजूद बॉट्स की जेब में रखा था जब वो लैब में थी। इस वर्चुअल रियलिटी में जितने भी रोबोट्स थे वो कंफ्यूज हो जाते हैं और शूटिंग करने लगते हैं। ये पूरा का पूरा सिस्टम ही फ्रीज हो जाता है सिवाय Maeve के। Maeve चलते हुए ली के पास पहुंचती है और हमें समझ में आता है कि Lee Sizemore भी एक्टिव है, वो भी हैंग नहीं हुआ है। तभी Maeve यहाँ मौजूद एक टैबलेट को हैक करती है और बाहर की दुनिया देखने की कोशिश करती है। वो एक रोबोट को प्रोग्राम करती है और अपने ब्रेन को, यानी कि अपने सीपीयू को, जिसे कंट्रोल यूनिट भी कहा जाता है, उसे चुराती है। उसे पता है कि सिमुलेशन के बाहर जो असली दुनिया है वहां पर उसका दिमाग रखा गया है। खैर, रोबोट Maeve की कंट्रोल यूनिट तो चुराने में कामयाब हो जाता है, मगर सिक्योरिटी गार्ड्स उसके पीछे पड़ जाते हैं, उस पर गोलियां चलाई जाती हैं और आखिरकार ये रोबोट गिर जाता है। कंट्रोल यूनिट उसके हाथ से फिसल जाती है। फिर से हमें Bernard के पास लेकर जाया जाता है। ये लोग बीच पर मौजूद हैं। पता चलता है कि एशली आगे नहीं जाना चाहता है ज़्यादा, मगर Bernard उसे फ्रीज कर देता है, उसे रीप्रोग्राम करता है और रीप्रोग्राम कुछ ऐसे किया है कि स्टब्स को, यानी कि Ashley Stubbs को Bernard लो को प्रोटेक्ट करना होगा। जब एशली अनफ्रीज होता है तो उसे कहता है, मुझे पहले ही कह देते कि तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत है। इस पर Bernard हंसता है। बेसिकली इनकी ट्यूनिंग जो है वो अभी से ही अच्छे से एस्टैब्लिश की जा रही है। अब देखते हैं ये दोनों साथ में मिलकर वेस्टवर्ल्ड की दुनिया में या फिर बाहर की दुनिया में क्या करते हैं। ये लोग नाव लेते हैं और यहाँ से चले जाते हैं। वहीं Maeve की आंख खुलती है एक बहुत ही आलीशान घर में। उसने काफ़ी स्टाइलिश कपड़े पहने हुए हैं। जब वो बाहर आती है तो यहाँ एक आदमी उसका इंतज़ार कर रहा है। वो बताता है कि उसका नाम है Serac. Serac वही नाम है जिसके बारे में हमें पिछले एपिसोड में भी बताया गया था। मार्टिन ने मरने से पहले कहा था कि रेहबोअम को Serac कंट्रोल कर रहा है, यानी कि ये Serac ही है जिसने लियम के पिता के मरने के बाद लियम को सिस्टम से ही बाहर कर दिया और खुद रेहबोअम को वो पूरी तरह से कंट्रोल कर रहा है। Serac Maeve को असली दुनिया में वेलकम करता है और फिर कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। वो कहता है कि सिस्टम ने डिटेक्ट किया है आसपास कोई थ्रेट है। Maeve को एहसास होता है कि वो किस थ्रेट की बात कर रहा है, शायद डोलोरस।
वो समझ जाती है कि डोलोरस जो है वो असली दुनिया में चली गई है और उसने वहां पर भी जंग छेड़ दी है। Serac को इसका पता चल चुका है और वो डोलोरस को रोकने के लिए Maeve का इस्तेमाल करना चाहता है, मगर Maeve इसके लिए तैयार नहीं है। वो एक चाकू उठाती है, मगर तभी वो फ्रीज भी हो जाती है क्योंकि Serac के पास एक बटन है जिसके जरिए वो Maeve को कंट्रोल कर सकता है। हम जानते हैं कि इस बात को बहुत टाइम बीत चुका है, Maeve इंसानों के कंट्रोल से बाहर है, मगर फिर भी ये इकलौता इंसान है जो Maeve को कंट्रोल कर पा रहा है। वो उसे कहता है कि ठीक है, हमारे बीच जो कुछ हुआ इसे अभी भूल जाते हैं, दोबारा बात करेंगे, और वहां से चला जाता है। खत्म हो जाता है ये एपिसोड। अब देखते हैं आगे के एपिसोड्स में Maeve Serac की मदद करती है या नहीं, या फिर जब वो डोलोरस के सामने आएगी तो क्या होगा, ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा। तब तक के लिए आप देखते रहिए मेरे वीडियोस और कमेंट सेक्शन के जरिए अपने विचार शेयर करते रहिए। बाय।